मैं मानता हूं डीएम ने जो बात कही कि रिटेलिएशन में वो घटना हुई और उस समय किसके मन में किसके दिमाग में क्या था, किस वजह से अंधकार छा गया और फिर उस घटना की वजह से घटना हुई है और घटना वो भी गलत है, घटना ये भी गलत है।
शुक्रिया akhilesh yadav, शुक्रिया इसलिए कि आपने न्याय का साथ दिया। आज akhilesh yadav deoria गए, सबसे पहले वो सत्यप्रकाश दुबे के घर गए जिनके घर से पांच लाश उठी। उसके बाद वो प्रेम यादव के भी घर गए जिनकी सबसे पहले हत्या हुई थी और जिनके साथ जातिवाद हो रहा है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. यही तो न्याय है, यही तो एक न्यायप्रिय इंसान को करना चाहिए। सोचिए, आज जब akhilesh yadav ने देवरिया का रास्ता चुना, देवरिया गए तो सबसे पहले सत्यप्रकाश दुबे के घर गए जिनके यहाँ से पांच शव उठे थे, पांच लाश उठी थी। उसके बाद akhilesh yadav ने कहा कि मैं उस डीएम के बाद से सहमत हूं कि पहले प्रेम यादव की हत्या हुई, फिर रिटेलिएशन हुआ और फिर और हत्याएं हुई। लेकिन सवाल है कि वो लोग जो सत्ता में बैठे हुए हैं उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया। लेकिन सोचिए, इस देश की मनुवादी मीडिया क्या कहती है, लालू यादव जातिवादी है, akhilesh yadav जातिवादी है। इस देश का मनुवादी क्या कहता है, shambhu कुमार सिंह जातिवादी। अरे हम लोग जातिवाद से लड़ रहे हैं, हम लोग जातिवाद के पीड़ित हैं, हम लोग जातिवाद के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, हम जातिवादी नहीं हैं। इस देश के मनु मीडिया से सावधान रहिए। जैसे कहता है ना, बिहार यूपी में जाति देखकर राजनीति होती है, नहीं, बिहार यूपी में जातिवाद के खिलाफ लड़ाई है जो इस देश के बाकी हिस्सों में नहीं पहुंचा है। और वहां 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 जातिवाद के खिलाफ लड़ाई पहुंचेगा जहां जहां कांग्रेस बीजेपी के अलावा Sapa, Baspa, RJD, JDU, JMM, DM के जैसे राजनीतिक दल हैं, वहां सोशल जस्टिस की लड़ाई है। लेकिन ये मनुवादी मीडिया नहीं चाहता है कि इस देश में सोशल जस्टिस, समानता की बात हो। सोचिए, akhilesh yadav ने सबसे पहले सत्यप्रकाश दुबे का घर चुना, वहां गए और उनके परिवार को ढांढस बधाया। लेकिन सत्ता ने क्या किया, योगी आदित्यनाथ सत्यप्रकाश दुबे के परिवार से मिले, शलभमणि त्रिपाठी सत्यप्रकाश दुबे के परिवार से मिले, बीएचपी विश्व हिंदू परिषद सत्यप्रकाश दुबे के परिवार से मिला, ब्राह्मण महासभा ने सत्यप्रकाश दुबे के लिए आवाज उठाई, पचास लाख की मदद शलभ मणि त्रिपाठी ने सत्यप्रकाश दुबे के परिवार को दिया। घर पर नो पोस्टर चिपकाए गए प्रेम यादव की, जिसकी सबसे पहले हत्या हुई। मैं इसीलिए कह रहा हूं जातिवाद ये है, लेकिन akhilesh yadav ने एक नई लकीर खींची है और ये बहुत जरूरी है। और इसी बहाने मैं आपको इसलिए कहता हूं, कि ये तो शलभ मणि त्रिपाठी और योगी आदित्यनाथ तो ये तो कुछ भी नहीं है, ये जातिवादी नहीं है उतने जितना आपको लगता है। इस देश का सबसे बड़ा जातिवाद इस देश का पूरा सिस्टम है, media, judiciary, college, university, bureaucracy, business. लेकिन सब जगह लोग आए हैं, राजनीति में भी लोग आए हैं, मीडिया में नहीं है। इस समय एक ही आप सोचिए, जुडिशियरी में भी S C S T O B C की भागीदारी हो रही है। चलिए 576 जज में 67 ओबीसी तो है, 17 एससी तो है, 7 एसटी तो है, लेकिन इस देश का मीडिया सबसे बड़ा जातिवादी कोई अड्डा है तो वो मीडिया है, और वही सारे जातिवादियों का जड़ है, वही नाभि है, वही आपको तीर चलाना होगा। और जिस दिन आपने मीडिया में अपनी भागीदारी तय कर ली, मीडिया में डाइवर्सिटी हो गई, आपके नेता बच जाएंगे। सोचिए कौन S C S T O B C नेताओं को जातिवादी नेता घोषित करता है? लालू यादव पिछड़ा नेता, मुलायम सिंह पिछड़ा नेता, मायावती जी दलितों की नेता, आकाश आकाश आनंद दलितों के नेता, चंद्रशेखर आजाद दलितों के नेता, हेमंत सोरेन आदिवासियों के नेता। ये सब आपके कान में कौन ठूसता है, ये आपके दिमाग में कौन भरता है? इस देश का मीडिया। जहां जहां सोशल जस्टिस की लड़ाई है उसको जातिवाद कौन कहता है? इस देश की मीडिया। और सुप्रीम कोर्ट में भी आप जज बन गए, हाई कोर्ट में भी जज बन रहे हैं, मीडिया में नहीं है सिर्फ, कॉलेज में है, यूनिवर्सिटी में है, बिजनेस में भी है, स्पोर्ट्स में भी है, लेकिन मीडिया वो अभेद किला है। और जब तक उसमें S C S T O B C अल्पसंख्यक और किसानों के बच्चे नहीं होंगे, आपको इसी तरह से मारा भी जाएगा, बदनाम किया जाएगा। इसलिए मैलकम ने कहा है, मीडिया में वो ताकत है जो दोषी को निर्दोष और निर्दोष को दोषी साबित कर दे। सोचिए, हमास के नाम पर आज फिलिस्तीनियों का घर उजाड़ा जा रहा है, लेकिन मीडिया है उनके पास तो फिलिस्तीनियों को ही दोषी ठहराया जा रहा है। ये है मीडिया की ताकत। लेकिन akhilesh yadav जैसे लोगों को सोचिए, कांग्रेस 10 साल मीडिया का बायकॉट नहीं झेल पाई। बाबा साहेब तब उसको कांग्रेस मीडिया कहते थे, उस समय बीजेपी नहीं थी, तब सवर्णों की पार्टी कांग्रेस होती थी, तब उस समय कांग्रेस मीडिया कहते थे। जब से बीजेपी सत्ता में आई है, ये मीडिया बीजेपी की मीडिया हो गई है। कांग्रेस जैसी पार्टी 10 साल नहीं झेल पाई। सोचिए हमारे महापुरुष कितने साल से, अगर मैं आधुनिक मीडिया की बात करूं तो फूले, पेरियार, अंबेडकर, जगदेव बाबू, मान्यवर कांशीराम साहब, और आज तक आप मीडिया की बेईमानी झेल रहे हैं। लेकिन शुक्र मनाइए कि वो सोशल मीडिया है जिस वजह से ये खबरें पहुंच रही है। और आज akhilesh yadav ने साबित कर दिया कि akhilesh yadav की लड़ाई, मुलायम सिंह यादव की लड़ाई, मायावती जी की लड़ाई, कांशीराम साहब की लड़ाई, लालू यादव की लड़ाई, जगदेव बाबू की लड़ाई, लोहिया की लड़ाई, जयप्रकाश की लड़ाई, ये सब जातिवाद के खिलाफ था।
रामस्वरूप वर्मा की लड़ाई, सोनेलाल पटेल की लड़ाई, करुणानिधि की लड़ाई, ये वो महापुरुष है जो अब नहीं रहे। मायावती जी की लड़ाई जो अभी हैं, जो राजनीति कर रही हैं, उनकी लड़ाई जातिवाद के खिलाफ है। akhilesh yadav ने जो कहा किया है वो शानदार है और किसी भी नेता को, किसी भी सत्ता को न्याय के पक्ष में खड़ा होना चाहिए। जातिवाद वो था जो, जो सत्ता पक्ष के लोग कर रहे थे, जो एक ही कम्युनिटी के यहाँ जा रहे थे, अपनी ही जाति वाले के यहाँ जा रहे थे। मैं इसलिए कह रहा हूँ, इस देश का एससी, एसटी, ओबीसी और किसान जातिवाद से पीड़ित है, जातिवादी नहीं है। हम लोग को जो जातिवादी कहता है वो खुद जातिवादी है, और जो ये कहे ना कि मैं जातिवाद नहीं मानता हूं, उसका भी जातिवाद है। सही लिखते हैं राजेंद्र प्रसाद सिंह। संत शिरोमणि रविदास महाराज और कबीर ने खुलकर अपनी जाति बताई, लेकिन वो जाति के खिलाफ लड़ रहे थे। लेकिन तुलसीदास ने अपनी जाति नहीं बताई, लेकिन वो जाति पाति कर रहे थे, अपने जातीय वर्चस्व को बनाए रख रहे थे। तो जो जाति के मुद्दे पर बहस करता है, जो जाति का डिस्कोर्स खड़ा करता है, जो जाति के नाम पर सवाल पूछता है, वो दरअसल जातिवाद से लड़ रहा होता है। और जो जातिवाद को छुपाता है, जो इस डिस्कोर्स को कहता है कि गलत है, और जो जातिवाद के खिलाफ लड़ने वाले को ही जातिवादी कहता है, वो दरअसल घोर जातिवादी है। इसलिए मैं कह रहा हूं, इस देश की मीडिया घोर जातिवादी है, घोर मनुवादी है, घोर ब्राह्मणवादी है। इस पर बिल्कुल भरोसा मत कीजिए। और शुक्रिया akhilesh yadav, जो आपने लाइन ली है वो शानदार है, काबिल तारीफ है, और इसके लिए आपको सैल्यूट है। और आपने जो हिम्मत दिखाई है, सोचिए आज akhilesh yadav की कितनी आलोचना हो रही होगी, लेकिन akhilesh yadav की आलोचना करना जातिवाद है। सचमुच akhilesh yadav ने न्याय का साथ दिया है, न्याय के पक्ष में खड़ा हुए हैं। ये बात सच है कि एक प्रेम यादव की हत्या हुई, उसके बाद 5 सत्यप्रकाश दुबे के घर से लाश निकली, शव निकला। जो भी हत्यारा है उसको पकड़ा जाना चाहिए, उसके घर पर बुलडोजर चलने चाहिए। लेकिन प्रेम यादव के परिवार को सजा देना अन्याय होगा, क्योंकि वो खुद पीड़ित है, उसकी सबसे पहले हत्या हुई है, और यही बात akhilesh yadav ने उठाई है। मैं फिर कह रहा हूं, अगर इस देश में आप जातिवाद का खात्मा चाहते हैं, इस देश में आप न्याय चाहते हैं, बराबरी चाहते हैं, तो आपको पीड़ित के साथ खड़ा होना होगा, कमजोर के साथ खड़ा होना होगा। सत्यप्रकाश दुबे हो सकता है आर्थिक रूप से प्रेम यादव से कमजोर हो उस गांव में, लेकिन सामाजिक हैसियत से, सत्ता के हैसियत से वो आज भी प्रेम, प्रेम यादव पर बहुत भारी है, क्योंकि जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं वो अपने जाति के हिसाब से, अपने वर्ण के हिसाब से फैसले कर रहे हैं। और हम लोग यही बता रहे हैं, हम लोग कह रहे हैं जो akhilesh yadav ने किया वो शानदार काम है, और उनको सबसे पहले जो उन्होंने सत्यप्रकाश दुबे के घर का दौरा किया वो भी शानदार काम है।
लेकिन सवाल है कि दोनों परिवार को न्याय मिले और हत्यारा जो है वो जेल के सलाखों के पीछे हो। सवाल है कि प्रेम यादव की हत्या किसने की, इसकी भी जांच होनी चाहिए। कौन है प्रेम यादव का हत्यारा, किसके हत्या करने के बाद ये सारी हिंसा भड़की? akhilesh yadav ने फिर सत्ता से सवाल पूछा है कि आखिर सरकार ने और प्रशासन ने सही वक्त पर काम किया होता तो ये नौबत ही ना आता। सत्यप्रकाश दुबे के हत्यारे तो पकड़े गए हैं, लेकिन प्रेम यादव की हत्या का अभी तक खुलासा नहीं हुआ है, इसकी जांच होनी चाहिए, तभी ये न्याय कहलाएगा। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।